Madhya Pradesh में शिवराज के साथ Modi ने कर दिया खेल। एमपी में मुख्यमंत्री के लिए अब किसकी लगेगी लॉटरी? बीजेपी ने दिग्गजों को उतारकर बढ़ा दी शिवराज की टेंशन। वैसे तो राजनीति में कहा जाता है कि कोई किसी का सगा नहीं होता, लेकिन इस बार Shivraj Singh Chouhan के साथ Modi ने जो खेल किया है उसका अंदाजा उन्हें भी नहीं था। पीएम Modi और अमित शाह ने अपनी रणनीति से शिवराज के पैरों तले जमीन खिसका दी है। दरअसल केंद्रीय मंत्री तोमर, पटेल, कुलस्ते और राष्ट्रीय महासचिव Kailash Vijayvargiya को विधानसभा चुनाव में उतारकर बीजेपी ने राजनीतिक बाजी जीतने के साथ साथ मुख्यमंत्री पद की रेस को दिलचस्प बना दिया है। साल के आखिर में होने वाले विधानसभा चुनावों के लिए बीजेपी ने उनतालीस प्रत्याशियों की दूसरी सूची जारी कर दी है, जिसमें पार्टी ने तीन केंद्रीय मंत्रियों समेत सात सांसदों को चुनाव मैदान में उतारकर अपनी आगे की रणनीति साफ कर दी है। चुनाव जीतने के लिए पार्टी विधानसभा चुनाव में दिग्गजों को झोंकने जा रही है। खबरों के मुताबिक सूची में कुछ नाम ऐसे बताए जा रहे हैं जिन्हें सीएम का चेहरा बताया जा रहा है। हालांकि आधिकारिक तौर पर बीजेपी पार्टी ने हर बार की तरह अभी तक मुख्यमंत्री के चेहरे का ऐलान नहीं किया है, लेकिन Madhya Pradesh में अगर बीजेपी जीतती है तो Shivraj Singh Chouhan सीएम नहीं होंगे और इसका ऐलान Modi ने कर दिया है। नमस्कार, मैं हूं परवीन शेख, आप सभी का हमारी स्पेशल रिपोर्ट में बहुत बहुत स्वागत है। एमपी में पीएम Modi और अमित शाह ने बिगाड़ा शिवराज का खेल। Modi और शाह की बिसात पर मात खा गए मामा शिवराज। क्या बदलने वाली है Shivraj Singh Chouhan की भूमिका? बीजेपी ने सीएम चेहरे को लेकर खोले अपने पत्ते। Madhya Pradesh में मुख्यमंत्री चेहरों को लेकर जनता के बीच जो नाम सुर्खियां बटोर रहे हैं उनमें केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर, प्रहलाद पटेल, फग्गन सिंह कुलस्ते और राष्ट्रीय महासचिव Kailash Vijayvargiya के नाम शामिल हैं। बीजेपी की दूसरी सूची में शामिल इन दिग्गजों के नाम ने भले ही मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chouhan की टेंशन बढ़ा दी है, Shivraj Singh Chouhan अब सीएम की रेस से बाहर हो चुके हैं, क्योंकि Shivraj Singh Chouhan को लेकर लोगों में खासी नाराजगी है। अब की बार बीजेपी ने सीएम बनने का विकल्प खुला रखा है और चुनाव जीतने के बाद किसी भी नेता की लॉटरी लग सकती है। बीजेपी एमपी विधानसभा चुनाव जीती, जिसके आसार फिलहाल ना के बराबर हैं, लेकिन फिर भी अगर बीजेपी जीती तो इस बार सीएम पद की रेस में कई चेहरे नजर आएंगे। कांग्रेस के तर्ज पर ही बीजेपी ने इस बार किसी भी नेता को मुख्यमंत्री पद का चेहरा घोषित नहीं किया है। बीजेपी ने सामूहिक नेतृत्व में चुनाव लड़ने का फैसला किया है और नतीजे के बाद मुख्यमंत्री का फैसला होगा। सीएम चेहरों में सामान्य वर्ग से केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर मुरैना की दिमनी विधानसभा सीट से चुनावी मैदान में हैं। ओबीसी वर्ग से केंद्रीय मंत्री प्रहलाद पटेल नरसिंहपुर सीट से प्रत्याशी बनाए गए हैं। अनुसूचित जनजाति वर्ग से केंद्रीय मंत्री फग्गन सिंह कुलस्ते निवास सीट से उम्मीदवार घोषित किए गए हैं। बीजेपी के दिग्गज नेताओं में शुमार राष्ट्रीय महासचिव Kailash Vijayvargiya को इंदौर एक विधानसभा सीट से प्रत्याशी बनाया गया है। Madhya Pradesh की सियासत में समय समय पर एसटी और एससी मुख्यमंत्री बनाने की मांग जो थी वो जोर शोर से उठी है। पीएम Modi अपने चौंकाने वाले फैसलों से अपने विपक्षियों को हैरान कर देते हैं। देश के राष्ट्रपति के रूप में उन्होंने अनुसूचित जनजाति महिला को मौका देकर सबको चौंका दिया था।
अब आने वाले समय में प्रदेश में इन वर्गों के चेहरों को मौका देकर बीजेपी अपनी आगामी रणनीति और भविष्य की सियासी लड़ाई को आसान बनाने की कोशिश में जुटी है। कार्यकाल पूरा होने से पहले मुख्यमंत्री बदल देना बीजेपी की परंपरा रही है। उत्तराखंड, त्रिपुरा से लेकर गुजरात तक ये परंपरा एक जैसी नजर आती है। जब जब बीजेपी हारती है तब तब वो राज्य के सीएम को कुर्सी से आउट कर देती है और नए चेहरों पर दांव लगाती है। वैसे Madhya Pradesh ही इकलौता ऐसा राज्य है जहां 20 साल से Shivraj Singh Chouhan सत्ता में बने हुए हैं। बीजेपी उन्हीं के भरोसे है, पर इस बार के विधानसभा चुनाव में समीकरण अलग हैं। या ये कहें कि बीजेपी पर हार का संकट गहरा गया है। बीजेपी ने अपने जिन सांसदों को उतार दिया है वो सभी मुख्यमंत्री पद के प्रबल दावेदार हैं। बीजेपी महासचिव Kailash Vijayvargiya से लेकर नरेंद्र तोमर तक Madhya Pradesh के सियासी जंग में उतरने वाले ये चेहरे मुख्यमंत्री से कम सक्रिय नजर नहीं आते हैं। ये लोग भी खुद को मुख्यमंत्री पद का प्रबल दावेदार मानते हैं। क्या बीजेपी शिवराज की भूमिका बदलकर अपनी हार का ठीकरा उन पर फोड़ना चाहती है? बीजेपी भले ही अभी शिवराज के भरोसे नजर आ रही हो, लेकिन जिन नेताओं को केंद्र से राज्य भेजने की तैयारी है वो सीएम पद को लेकर अपनी महत्वाकांक्षा जाहिर कर चुके हैं। विधानसभा चुनावों के लिए उनतालीस उम्मीदवारों की दूसरी लिस्ट में एक से बढ़कर एक दिग्गजों के नाम शामिल हैं। तीन केंद्रीय मंत्री तक चुनाव में उतर गए हैं। सीएम बनने के लिए बेताब नेताओं में Kailash Vijayvargiya पहले नंबर पर हैं। कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर, फग्गन सिंह कुलस्ते और प्रहलाद पटेल जैसे नेताओं की भी महत्वाकांक्षा आए दिन सामने आती है। ऐसे में सवाल उठ रहे हैं कि क्या Shivraj Singh Chouhan की भूमिका बदल जाएगी और उन्हें केंद्र में भेजा जाएगा? केंद्रीय नेताओं को राज्य में भेजने के पीछे यही रणनीति नजर आती है। अब अगर ज्योतिरादित्य सिंधिया को भी बीजेपी विधानसभा चुनाव में उतार देती है तो समीकरण ऐसे ही बनेंगे जिसमें यही माना जाएगा कि अब Shivraj Singh Chouhan की भूमिका बदली जा सकती है। केंद्रीय मंत्रियों के अलावा नरोत्तम मिश्रा जिस तरह से अपनी दावेदारी पेश करते हैं, ऐसा लगता है कि मुख्यमंत्री का चेहरा वही हो। हर मुद्दे पर शिवराज से पहले उनके बयान सामने आते हैं। उनकी मुख्यमंत्री बनने की महत्वाकांक्षा जग जाहिर है। क्या नई भूमिका के लिए तैयार होंगे Shivraj Singh Chouhan? Shivraj Singh Chouhan बीजेपी के दिग्गज नेताओं में शुमार हैं। अगर पार्टी उन्हें टिकट ना भी दे तो वो बगावत की भूमिका में नहीं आ पाएंगे। उनके पास अपार जनसमर्थन है, ये सच है। उनके कई विधायक वफादार हैं, लेकिन शिवराज खुद कई बार कह चुके हैं कि वो पार्टी के निर्णय का हमेशा सम्मान करते हैं। उनसे जब भी भूमिका बदलने के बारे में सवाल किया गया है, उन्होंने बिना किसी झुंझलाहट के जवाब दिया है। एक इंटरव्यू में Shivraj Singh Chouhan ने कहा था, मैं पार्टी में किसी भी योगदान के बारे में खुद फैसला नहीं कर सकता। पार्टी जो भी फैसला करेगी मैं करूंगा। अगर पार्टी मुझसे पार्टी कार्यक्रमों में कालीन बिछाने को कहेगी तो मैं वही करूंगा। मैं एक अच्छा पार्टी कार्यकर्ता हूं जो अपने बारे में निर्णय नहीं लेता। ये पार्टी तय करेगी कि कौन सा व्यक्ति किस स्तर पर फायदेमंद है। Shivraj Singh Chouhan की कुर्सी जाने के संकेत तो गृहमंत्री अमित शाह पहले ही दे चुके थे। भोपाल में जब उन्होंने राज्य के नेताओं से वन टू वन मुलाकात की थी, उस वक्त ही उन्होंने बता दिया था, अगर एमपी बीजेपी जीती तो Shivraj Singh Chouhan नई भूमिका में होंगे। अब बीजेपी की तरफ से सीएम की रेस में सबसे आगे राष्ट्रीय महासचिव Kailash Vijayvargiya बताए जा रहे हैं। इंदौर एक विधानसभा सीट से प्रत्याशी बनाए गए Kailash Vijayvargiya 10 साल बाद फिर विधानसभा चुनाव के मैदान में उतर रहे हैं। Kailash Vijayvargiya 2013 में आखिरी बार विधायक चुने गए थे और 2018 में उन्होंने अपनी जगह पर बेटे को प्रत्याशी बनाया था। वहीं दूसरे नंबर पर केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर भी सीएम की रेस में हैं। बीजेपी ने केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर को मुरैना की दिमनी विधानसभा सीट से चुनावी मैदान में उतारा है। दिमनी सीट पर तोमर की पसंद का प्रत्याशी चुनाव लड़ा करता था, लेकिन इस बार वो खुद इस सीट से किस्मत आजमा रहे हैं। तोमर करीब 20 साल के बाद विधानसभा का चुनाव लड़ेंगे। वो 2003 में आखिरी बार ग्वालियर से विधायक चुने गए थे, लेकिन उसके बाद 2009 से सांसद बनकर केंद्रीय राजनीति में आ गए और अब फिर विधानसभा चुनाव में उतरेंगे। बीजेपी 2023 का विधानसभा चुनाव जीतने में सफल रहती है तो मुख्यमंत्री पद की रेस में कई चेहरे नजर आएंगे। इस तरह से किसकी किस्मत के सितारे बुलंद होंगे ये कहना मुश्किल है, क्योंकि बीजेपी असम में ये प्रयोग करके देख चुकी है। बीजेपी को इसमें सफलता भी मिली थी और चुनाव जीतने के बाद सर्बानंद सोनोवाल की जगह हिमंता बिस्व शर्मा को मुख्यमंत्री बनाया था। बीजेपी इसी फार्मूले पर Madhya Pradesh सहित चार राज्यों का विधानसभा चुनाव लड़ रही है और पार्टी ने अपने दिग्गजों को उतारकर सीएम की रेस को दिलचस्प बना दिया है। ऐसे में देखना है कि बीजेपी के दिग्गजों में से किसके सिर सीएम का ताज सजता है या फिर इस बार कांग्रेस के हिस्से में आएगा सीएम का पद। तो ये थी हमारी स्पेशल रिपोर्ट। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और शेयर करें। देखते रहिए db live. नमस्कार।
हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें db live, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए db live, क्योंकि यहाँ हैं खबरें लगातार।